विचारधारा तो सभी पार्टियों का अलग अलग है, चाहे ममता बनर्जी हों, चाहे अखिलेश यादव हों, चाहे और कई दल हैं उनका हो, चाहे कांग्रेस है, तो विचारधाराएं यहाँ ही अलग अलग है। तो विपक्षी एकता तब होगा जब किसी बात का भय हो। तो सवाल यहाँ उठता है कि जब अब भय किस बात का है, तो भय एक बात का है कि अभी जो एक चल रहा है कि भाई ये ये ईडी है, सीबीआई है, या परेशान किया जा रहा है विपक्ष को, विपक्ष के लोगों को फंसाया जा रहा है, ये किया जा रहा है, तो इसके भय से भी विपक्ष एक होते हैं। लेकिन इस तरह का की एकता अस्थायी नहीं होती है।
मुख्यमंत्री Nitish Kumar विपक्षी एकता को लेकर कई बार दिल्ली का दौरा भी कर चुके हैं। बीते समय में डिप्टी सीएम Tejashwi Yadav भी साथ थे, जहां कांग्रेस के नेताओं से मुलाकात हुई, ममता बनर्जी से मुलाकात हुई, अखिलेश प्रसाद यादव से मुलाकात हुई। Nitish Kumar आसान्वित भी हैं। एक Nitish Kumar ने बयान में भी कहा है कि आगे आने वाले समय में विपक्षी एकता को लेकर बड़ा बैठक होने वाला है और वह और नहीं और कहीं नहीं होगा बल्कि Bihar में होने जा रहा है। अब ऐसे में सियासत तेज हो चुका है। हमारे साथ बात करने के लिए हैं aam janta party राष्ट्रीय के राष्ट्रीय अध्यक्ष vidyapati chandravanshi. सर, कैसे देख रहे हैं विपक्षी एकजुटता को लेकर Nitish Kumar बड़ा बैठक करेंगे Bihar में, क्या असर आएगा सर?
देखिए, इस बात को सबसे पहले समझना जरूरी है कि एकता का जो आधार होता है, विपक्षी एकता का जो आधार होता है, आधार हमेशा ये होता है कि विचारधारा यदि एक हो तो विचारधारा तो सभी पार्टियों का अलग अलग है, चाहे ममता बनर्जी हों, चाहे अखिलेश यादव हों, चाहे और कई दल हैं उनका हो, चाहे कांग्रेस है, तो विचारधाराएं यहाँ ही अलग अलग है। विचारधाराएं आपस में इन लोगों की मेल नहीं खाती है। ये आप उनके विचारधारा को जब टटोलेंगे तो देखेंगे कि सभी के विचारधारा अलग है। तो सवाल है, अब विपक्षी एकता होगा कैसे? तो विपक्षी एकता तब होगा जब किसी बात का भय हो। तो सवाल यहाँ उठता है कि जब अब भय किस बात का है, तो भय एक बात का है कि अभी जो एक चल रहा है कि भाई ये ये ईडी है, सीबीआई है, या परेशान किया जा रहा है विपक्ष को, विपक्ष के लोगों को फंसाया जा रहा है, ये किया जा रहा है, तो इसके भय से भी विपक्ष एक होते हैं। लेकिन इस तरह का की एकता अस्थायी नहीं होती है। इस तरह की एकता अस्थायी होती है, जो क्षणभंगुर होता है इस तरह की एकता, क्योंकि जो भय जब तक व्याप्त है तब तक वो एकता रहती है, और जैसे भय खत्म हुआ वो एकता खत्म हो जाती है। तो यहाँ तो सत्ता में रहना है, पाँच साल एकता बना के रखना है। अगर आप सत्ता में आ जाते हैं एकता बना के, तो यहाँ पर इसलिए मेरा कहना है कि ये भय खत्म होगा, विपक्षी एकता खत्म होगी, एक बात। दूसरी, विचारधारा जब नहीं मिलती है तो एकता होगी कैसे? ये बहुत कठिन परिस्थिति का, ये लोहा के चने चना चबाने के समान है।
तो इसलिए मेरा ये कहना है कि ठीक है, माननीय मुख्यमंत्री जी प्रयास कर रहे हैं, प्रयास करने में कोई हर्ज नहीं है, इसलिए क्योंकि उनके सामने जो अब परिस्थिति आ गई है वो Bihar के मुख्यमंत्री अब खुद भी कह चुके हैं कि हम अब जो है अंत भला तो सब भला। तो ऐसी परिस्थिति में वो करें तो क्या करें, जब ऐसी परिस्थिति सामने आ गई और 20 वर्ष उनका पूर जाएगा ये 25 के कार्यकाल पूरा होने पर, तो आखिर उनके पास क्या रास्ता है, काम क्या बचेगा? जब Bihar के मुख्यमंत्री नहीं रहेंगे तो संघर्ष करना भी एक काम है, वो भी एक व्यवस्था है जिसमें वो व्यस्त रहेंगे, संघर्ष कर रहे हैं भाई। तो 24 में ये चुनाव आएगा और उसके बाद 25 में जो चुनाव आएगा, तो कहने का मतलब है कि संघर्ष का रास्ता वो चुन रहे हैं कि उनकी व्यस्तता आखिर किस चीज़ में होगी। जब Bihar के मुख्यमंत्री नहीं रहेंगे तो किस चीज़ में व्यस्त रहेंगे। इसलिए उन्होंने अपना रास्ता खोज लिया है, उसमें उनको अपना अंतरात्मा की को संतुष्टि भी मिलेगा और प्रयास भी है, ठीक है, यही अब देखने का विषय है।
एक सवाल ये भी है कि इन दिनों Nitish Kumar जो बयान देते रहे हैं, उन बयानों को आप कैसे और किस रूप में देख रहे हैं?
नहीं, आपका बयान का तात्पर्य जो है वो कई तरह का बयान अभी उन्होंने दिया है। अभी अभी तुरंत कल की ही बात है, उन्होंने बयान दिया है कि जो सरकारी कर्मचारी हैं, सेवारत कर्मचारी हैं, जो सरकारी सेवा में अभी लगातार हैं और उस सेवा में यदि उनकी मृत्यु हो जाती है तो उस पर ये उन्होंने एक बयान दिया है, कल का बयान है कि कि इसमें एक सामान्य नागरिक और जो प्रशासन के नागरिक की अगर हत्या होती है उसमें कोई फ़र्क नहीं है। इस पर मेरा कहना है कि दोनों जो है को एक तराजू पर तोलना, ये माननीय मुख्यमंत्री जी की भले राजनीतिक वोट बैंक की राजनीति हो, लेकिन मेरा ये कहना है कि इसको दोनों को एक तराजू पर तोलना कि एक सामान्य नागरिक की हत्या हो और एक प्रशासन जो व्यवस्था चलाते हैं, जो प्रशासन चलाते हैं, उनकी हत्या और एक सामान्य नागरिक की हत्या एक कैसे मानी जा सकती है। जो प्रशासन चलाने वाले हैं वो जो सामान्य नागरिक है उसके सुरक्षा की गारंटी देते हैं, जो व्यवस्था चलाते हैं सरकार है उसके अगर हत्या होती है वही आम लोगों की सुरक्षा की गारंटी देते हैं। और जब वो सुरक्षा की गारंटी देते हैं और खुद सुरक्षित नहीं है तो सुरक्षा की गारंटी कैसे दे सकते हैं? पब्लिक का विश्वास कैसे उन पर हो सकता है कि वो खुद मारे जा रहे हैं? और उनको उनको ये कहने का मतलब ये था कि जो उनका ये जो बयान आया है इस तरह का, ये बयान मैं समझता हूँ कि उन्होंने इस बयान को किस तरह दिया है और उनके जैसे गंभीर व्यक्तित्व के लोग का इस तरह बयान आना, और मैं तो कहूँगा कि ये बयान उनका निंदा के लायक है। और इस तरह का बयान देने से आप ये भी जान लीजिए कि इसका एक पक्ष यह भी है कि जो प्रशासन में है, जो चलाते हैं, व्यवस्था चलाते हैं, व्यवस्थापक, उनके, उनका मनोबल गिरेगा। उनका मनोबल गिरने से इसका प्रभाव जो है व्यवस्था पर पड़ेगा और प्रशासन पर इसका निश्चित रूप से प्रभाव पड़ेगा। इसलिए माननीय मुख्यमंत्री जी का यह बयान मेरे समझ से सरासर गलत है।
एक अंतिम सवाल है कि Bihar के deputy CM Tejashwi Yadav civil day के दिन जहां कई आपका कार्यशैली खराब है, तो क्या लगता है कि एक आईएएस आईपीएस की कार्यशैली को खराब कह देना और राजनेताओं को इसको फिर कैसे देख रहे हैं?
नहीं, अगर उन्होंने ये बयान दिया है कि ये जो ये बदनामी उनकी जंगल राज की बदनामी पदाधिकारियों के कारण हुई, आपके कहने का तात्पर्य यही है कि उन्होंने ये बयान दिया कि जो आईएएस हैं, जो प्रशासन चला रहे हैं, लेकिन एक बात तो है ना, इकबाल तो आपका है, जो मुख्यमंत्री होते हैं, जो, जो सरकारें होती है वो, वो व्यवस्था चलाती हैं, और व्यवस्था आप चला रहे हैं और दोष किसी और पर देंगे, ये तो दोष मढ़ने वाली बात है कि दोष मेरा हम मढ़ दिए किसी और पर। तो इस तरह से बोल देने से कोई दोष किसी के नाम पर जाता नहीं है कि आज जो प्रशासन सत्ता आप चला रहे हैं, प्रशासन आप देख रहे हैं, उनकी लापरवाही हो रही है, अगर कहीं पर वो प्रशासन जो है वो गलती कर रही है तो आप उसे हटाइए, दूसरे को बैठाइए। तो सवाल है कि जो बातें हो चुकी उस पर अब 20 वर्ष के बाद दोष गढ़ना कि भाई ये गलती मेरे चलते, ये जो बदनामी हमारी हुई जंगल राज की हुआ आप लोगों के चलती हुई, ये तो हुआ कि अपना दोष दूसरे के माथा पर थोपना। ये कहीं से जनता इसको, मैं नहीं समझता हूँ कि जनता इस बात पर कोई ये लेगी, गंभीरता से लेगी इस बात को, क्योंकि उस समय जो सत्ता थी वो मुख्यमंत्री, माननीय मुख्यमंत्री थे उस समय लालू जी, उस समय उनके हाथ में सत्ता थी, राबड़ी जी के हाथ में सत्ता थी। तो ये बात कह देने से ये टालने वाली बात होगी नहीं, या न लोग इस पर भरोसा करेंगे, या ना ये जो है तेजस्वी जी जो बोले हैं ये उचित भी नहीं है। कैसे कह देंगे कि प्रशासन सत्ता में आप बैठे हुए हैं, आप प्रशासन चलाने वाले को कहिएगा कि दोषी आप हैं, ये तो गलत बयान है।
बहुत बहुत शुक्रिया News4Nation से बात करने के लिए। तो आप सुन रहे थे क्या कुछ कहना था aam janta party राष्ट्रीय के राष्ट्रीय अध्यक्ष vidyapati chandravanshi का। इन्होंने विपक्षी एकजुटता को लेकर कहा कि लोहे का चना चबाने जैसा है। दूसरे तरफ इन्होंने पुलिस प्रशासन को लेकर कहा कि जब पुलिस प्रशासन सेफ नहीं रहेंगे तो, रहेंगे तो आम जनता को क्या सुरक्षा देंगे। तीसरी बात इन्होंने यह कहा कि Tejashwi Yadav जिस तरह से आई और आई एस I P S के कार्यशैली को उन्होंने खराब बताया है, उन्होंने कहा कि आपके कारण जो है हमारी बदनामी हुई है। तो इन्होंने साफ तौर से कहा कि बीस साल पुरानी बातों को छेड़ने से क्या फ़ायदा। उस दौरान उनके माता पिता दोनों मुख्यमंत्री थे, उंगली तो एक बार उठ चुकी है, अब आगे भी जो है आम जनता भी इस सब बातों को बखूबी जानती है। इसकर बस इतना ही, बने रहिए News4Nation के साथ। तब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कर लीजिए। धन्यवाद।